हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और दोस्तों आज थोड़ी सी देरी हो गई, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि लाइव में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, ठीक है, इस वजह से है थोड़ा सा लेट हो गए हैं, तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, ठीक है। लेकिन आप सभी का प्यार है कि लाइव चल गया है, ठीक है। तो चलिए आज हम SSC GD के लिए जो हमारा मैथ हम पढ़ रहे हैं, जो हमें खत्म करना है अपने पेपर से पहले, और वो भी बहुत अच्छे तरीके से, उसमें आज हम पढ़ेंगे नल पाइप और टंकी, ठीक है। और इसमें इसी क्लास में आज इसको पूरा पढ़ लेंगे। जितने भी टाइप आपके SSC GD के एग्जाम्स में पूछी जा सकती हैं उन सभी टाइप्स को है यहां पर हम पढ़ेंगे। और सिर्फ पढ़ेंगे ही नहीं, मैं आपको बहुत अच्छे से सिखाने वाला हूं, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और भाई आशा करता है आप सभी बहुत अच्छे से सीख भी रहे होंगे और बहुत अच्छे से पढ़ भी रहे होंगे। तो चलिए मोटिवेशन से इसकी शुरुआत करते हैं, फिर नल पाइप और टंकी को पढ़ेंगे। क्या है कि वक्त से छीन लाएंगे हम हमारे हिस्से की जीत, वक्त से छीन लाएंगे हम हमारे हिस्से की जीत, वो दौर ही क्या जो हमारा न हो। बात समझ रहे हो? अब अपने हिस्से की जीत है ना, उसको छीन के लाना है। और हमारी जीत क्या होगी? आप सभी का SSC GD 2024 में सिलेक्शन हो जाए, ये हम सबकी जीत होने वाली है। आपकी भी जीत होगी और हमारी भी जीत होगी, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। और देखिए बेसिक तो वही है जो हमारा टाइम एंड वर्क वाला था। अगर आपने टाइम एंड वर्क बहुत अच्छे से पढ़ा है तो ये वाला चैप्टर आपके लिए बहुत ही आसान बन जाएगा, ये बात याद रख लेना, बहुत ही आसान होने वाला है आपके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइप नंबर फर्स्ट का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। टाइप नंबर फर्स्ट है और पहला क्वेश्चन है आपके सामने है। बड़े प्यार से समझाऊंगा, टेंशन नहीं लेना। जिसको नहीं आता है आ जाएगा, जिसको नहीं समझ में आता आ जाएगा, बस ध्यान से देखते रहना। स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक क्लास को देखना है, स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक क्लास को देखना है। पहले क्या है, पढ़िए आराम से कि दो नलियां पी क्यू एक टंकी को 20 मिनट में भर सकती हैं, उसी टंकी को पी अकेली 30 मिनटों में भर सकती है, तदनुसार क्यू अकेली उसे कितने समय में भर सकती है यह अपने को बताना है। बड़े प्यार से P plus Q हम लिखेंगे कि दोनों मिलकर कितने घंटे में भरती हैं, मिनटों में 20 मिनट में। और उसके बाद P अकेली कितने मिनट में भरती है, ये भरती है 30 मिनट में भरती है। ओके, देखो टाइम एंड वर्क में क्या होता है, उसमें काम दिया जाता है, काम कि इतना काम होता है इतने दिनों में होता है। यहां पर क्या है कि टंकी को भरना, पानी डालना उस टंकी में, वो ही काम है। तो यहां पर उसी से रिलेट करके करो, ये 20 और ये 30। सबसे पहले क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे जो 60 आ जाएगा, 20 तीय 60 और 30 दूनी 60। ये क्या निकल के आएगी, क्षमता निकल के आ गई। उसमें निकल के आता था एक दिन में किया जाने वाला कार्य, इसमें निकल के आएगा एक घंटे या एक मिनट में। अगर घंटा दिया हुआ तो घंटा, मिनट दिया गया तो मिनट, एक मिनट में किया जाने वाला कार्य, ठीक है, किया गया कार्य ये होगा आपका। समझ लो इसी से, पहला क्वेश्चन है तब समझा देता हूं। यहां पर यह क्या होता था, टोटल वर्क होता था काम और समय में। इसमें होगा टोटल टंकी में जितना पानी डलना है ना उतना होगा, इतना पानी डलना है और एक बार में इतना डाला जा रहा है, बस इस बात को याद रख लेना। बाकी इसमें कुछ भी चेंज नहीं है, वही है सेम सेम है, बाकी किसी में कोई भी फर्क नहीं होने वाला। तो देखो अब क्या पूछा गया, अब पूछा गया है कि क्यों अकेली उसे कितने समय में भरेगी। देखो सबसे पहले P और Q दोनों मिलकर कितना भरते हैं, 3। इसमें से अगर P का माइनस कर लें, जो एक निकल के आएगा ये किसका निकल के आ जाएगा, Q। Q है, एक मिनट में कितना भरता है, एक भरता है। भरना कितना अपने को 60, जब एक मिनट में एक भजा भरा जा रहा है तो कितने मिनट का समय लगेगा, 60 मिनट का समय लगेगा। तो यहां पर ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो सबसे पहले ये बताओ सभी को समझ में आया या नहीं आया। अगर आपने टाइम एंड वर्क वाली क्लास देखी होगी तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको ना समझ में आया हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि आपको ना समझ में आया हो, ठीक है। अब चलो अगले क्वेश्चंस पे चलते हैं। धीरे धीरे क्वेश्चंस आगे बढ़ते हुए चलेंगे, क्वेश्चंस की लैंग्वेज चेंज होती रहेगी, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आते रहेंगे, अलग टाइप के क्वेश्चंस आते रहेंगे। तो इसलिए आपको बार बार बोलता हूं कि क्लास को पूरी जरूर देखा करो, तभी आप समझ पाओगे अच्छे से। देखो क्या है कि तीन नल ए बी सी एक ओवरहेड टैंक को 4, 6 और 12 घंटे में भर सकते हैं। तो ए है वो कितने में, 4 में, बी है 6 में और सी है 12 में। 4, 6 और 12 दिया गया है। यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा ये अपने को बताना है। एलसीएम निकालो, सबसे आसान है 12, 4 तीय 12, 6 दूनी 12 और 12 एकम 12। तीनों मिलकर कितना भरते हैं, 3 2 5 और 1 6 भरते हैं। भरना कितना है 12, तो कितने पे जाएगा, 6 दूनी 12, यानी 2 घंटे का समय लेने वाले हैं। कितने घंटे का समय लेंगे, 2 घंटे का समय लेंगे।
ठीक है, दो घंटे का समय लेंगे, बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आपका। अब चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये बेसिक है, आपको आसान लग रहा है, बहुत आसान लग रहा है। क्यों? क्योंकि हमने टाइम एंड वर्क बहुत अच्छे से पढ़ लिया है तो ये बहुत आसान है। लेकिन धीरे धीरे टाइप्स बढ़ेंगी तब आपको सोचना पड़ेगा, जब दिमाग की ज्यादा आवश्यकता पड़ेगी उस समय देखते हैं कि कितने क्वेश्चंस कर पाते हैं। ठीक है, एलसीएम कैसे निकालते हैं, इस क्लास के बाद टेलीग्राम पे जाना, वहां पर वो वीडियो मिल जाएगा, उसको देख लेना, मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। देखो क्या है कि एक नल 30 मिनट में एक टैंक को खाली कर सकता है, दूसरा नल उसे 45 मिनट में खाली कर सकता है। यदि दोनों नल साथ खोले जाएं तो टैंक खाली करने में कितना समय लगेगा, ये अपने को बताना है। भाई सबसे पहले एक नल है वो कितने मिनट लेता है, 30 मिनट। दूसरा कितना लेता है, 45 मिनट। एलसीएम कितना आ जाएगा, 90, 30 तीन नब्बे, 45 दूनी नब्बे। अब दोनों मिलकर करना है तो दोनों मिलकर तीन ये और दो ये कितना हो गया, पांच। खाली कितना करना है, जो भरा हुआ होगा वही तो खाली करना पड़ेगा। और टंकी में कुल कितना पानी आता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि यहां पर जो अपना एलसीएम निकल के आएगा वो टंकी में कुल पानी आ रहा होता है। तो 90 खाली करना है पांच की स्पीड से, तो कितना हो जाएगा यहां पर आपका 18 हो जाएगा। तो 18 मिनट करेक्ट आंसर हो जाएगा कि कितनी मिनट में खाली करेंगे, 18 मिनट में खाली करेंगे। ठीक है, लेकिन एक बात याद रखना, ये खाली करने वाले हैं। ठीक है, ठीक है, तो चलो अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और अगली टाइप पे चलते हैं। ये बेसिक टाइप थी आपकी, ठीक है, nal aur tanki की बिल्कुल बेसिक टाइप वो हमने सीख ली। अब चलते हैं, आज हम करते हैं टाइप नंबर दो हमारी होने वाली है, टाइप नंबर दो हम करने वाले हैं। तो चलिए टाइप नंबर दो के क्वेश्चंस हम देखेंगे और उनको सोल्व करेंगे, और आप खुद भी सोल्व करने की कोशिश करना, क्योंकि भाई मैंने आपको टाइम एंड वर्क बड़े जबरदस्त तरीके से पढ़ाया था, बड़े अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको करवाए थे। ठीक है, तो आज जरूर क्वेश्चंस के आंसर आप निकाल पा रहे होगे। नब्बे कहां से आया, नब्बे एलसीएम निकाला गया तीस और पैंतालीस का। ठीक है, इससे पहले अगर आपने टाइम एंड वर्क की क्लास नहीं देखी, पहले वो क्लास देखो, तभी आपको समझ में आएगा कि नब्बे कहां से आया है। ठीक है, क्वेश्चन पढ़िए क्या है कि दो नल ए बी एक होज को तीन घंटे और पांच घंटे में भर सकते हैं, तीन और पांच घंटे में भर सकते हैं।
यदि नल सी दो घंटे में खाली कर सकता है तो सबसे पहले ए नल है वो कितने घंटे में भरता है भाई? तीन घंटे में। बी नल है वो कितने घंटे में भरता है? पांच घंटे में। सी नल है कितने घंटे में खाली करता है? दो घंटे में। यहां पर पहली बात समझ लो, जब भी खाली करने वाले नल को लिखेंगे तो हम याद कैसे रखेंगे कि ये वाला नल है वो खाली करने वाला है। बार बार क्वेश्चंस को तो हम पढ़ेंगे नहीं, और बार बार नहीं पढ़ेंगे तो याद भी हमारे नहीं रहेगा। तो इसलिए जो भी नल खाली कर रहा हो ना उसके सामने माइनस लगा देना, क्योंकि माइनस से हम सभी क्या समझते हैं, माइनस का मतलब होता है कम, माइनस मतलब घटा, ठीक है, माइनस का मतलब क्या होता है? घटा। तो घटा वाला आप निशान लगा देना, इससे हमें पता चल जाएगा कि ये कम कर रहा है। बस अब सबसे पहले एलसीएम ले लो, तो यहां से कितना एलसीएम आ जाएगा। उसके बाद क्या बोला, अगर तीनों नल चालू रहे तो पूरा हौज कितने घंटों में भर जाएगा, ये अपने को बताना है। देखो यहां पर तीन, पांच और दो है, एलसीएम कितना आ जाएगा, यहां पर एलसीएम ले लो अपना, तीस आ जाएगा। इधर से दस, इधर से छह और इधर से कितना आ गया, पंद्रह आ गया। ठीक है, इधर से कितना आ गया, पंद्रह आ गया। अब देखो ये दोनों तो मिलकर क्या करते हैं, भरते हैं, भरते हैं। इसका मतलब क्योंकि तीनों को एक साथ खोला जा रहा है, ये नल भी खोल दिया गया, ये भी खोल दिया गया, ये भी खोल दिया गया, तो ये दस भरता है, ये छह भरता है, तो इसका मतलब कुल कितना भरा जाता है, सोलह भरा जाता है। लेकिन उसी के साथ साथ ये पंद्रह खाली कर देता है, तो सोलह में से पंद्रह माइनस कर लो, यानी एक बार में एक ही भरा जा रहा है। भरना कितना है अपने को, तीस भरना है, एक की स्पीड से भरा, सॉरी क्या करना, हाँ भरना है ना, एक की स्पीड से भरा जाएगा तो कितना समय लगेगा, तीस का समय लगेगा। घंटे की बात की गई है तो तीस घंटे का समय लगेगा। तीस की बात की गई है, तीस घंटे का समय लगेगा। Option number D correct answer हो जाएगा। मुझे पता है एक दो स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनको थोड़ा सा कम समझ में आया, उनके लिए मैं रिपीट कर देता हूं। देखो ए तीन घंटे में भरता है, बी पांच घंटे में, सी दो घंटे में भरता है, लेकिन खाली करता है, खाली करने वाला माइनस लगा दिया, इसका काम है पानी को निकालना और इन दोनों का काम है पानी को टंकी में डालना। ये कितना डालता है एक बार में, एक घंटे में दस डालता है, दस कुछ भी मान लो आप, ठीक है। ये कितना डालता है, सोल छह डालता है। ये दोनों मिलकर पानी डाल रहे हैं, इसका मतलब कितना डाल रहे हैं, सोलह डाल रहे हैं पानी, और लेकिन उसमें से ये पंद्रह निकाल देता है। जितना ये घंटे में सोलह डाल रहे हैं दोनों मिलकर, ये पंद्रह निकाल देता है, तो सोलह पानी डल रहा है एक घंटे में और एक घंटे में पंद्रह निकल रहा है, तो टंकी के अंदर कितना पानी बचता है भाई, वो बचता है एक।
बचना कितना कितना चाहिए जिससे टंकी भर जाए, वो है अपना तीस, तीस भर बचना चाहिए एक, तो कितना लगेगा? तीस घंटे लगेंगे। जब एक घंटे में एक तो तीस घंटे में क्या हो जाएगा? तीस। यस सर जी समझ गए, बिल्कुल समझोगे कैसे नहीं, ऐसा हो सकता है हम समझाएं और आप ना समझो, जरूर समझोगे, बस थोड़ा दिमाग लगा लेना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। यह निकालो टाइप नंबर दूसरी का दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है कि तीन नलियां ए बी सी एक टंकी को छह घंटे, नौ घंटे और बारह घंटे में भर सकते हैं। ओके, ए है छह घंटे में, बी है नौ घंटे में और सी है बारह घंटे में भर सकते हैं। ओके, बी सी को आधे घंटे तक खोला जाए तो सबसे पहले अपने को एलसीएम निकाल लेना है। कितना आ गया आपका यहां पे, कितना आ जाएगा भाई? चौबीस में जा रहा है क्या? नहीं, यहां पर कितना आ जाएगा निकालो, बताओ एलसीएम कितना आ जाएगा। Option number C. गुरुजी एसएससी एग्जाम जीडी में भी आता है ये क्वेश्चंस। भाई ये जीडी के लिए ही पढ़ा रहा हूं मैं। आपने थंबनेल देखा होगा तो वहां पर SSC GD 2024 लिखा हुआ है। वहां पर क्या लिखा हुआ है? SSC GD 2024 लिखा हुआ है। ओके, तो चलो सबसे पहले इसका एलसीएम लिखेंगे। 36, यहां से आ गया 6, यहां से आ गया 4, यहां से आ गया 3। आप तो बड़ा लेट आंसर करते हो, तब तक निकालना पड़ता है। ठीक है, मुझे लगा आप स्मार्ट हो गए होगे, जल्दी से निकालना स्टार्ट कर दिया होगा आप सभी ने। ओके, यानी ये 6 भरता है या 4 भरता है या 3 भरता है। फिर क्या बोला गया, अब पढ़ो क्वेश्चंस को कि बी तथा सी को आधे घंटे तक खोलने के बाद ए को भी खोल दिया जाता है। इसका मतलब आधे घंटे तक सिर्फ कौन खुले रहे थे? बी और सी, आधे घंटे तक। एक घंटे में दोनों कितना भरते हैं? 7। एक घंटे में बी और सी कितना भरते हैं? 7 भरते हैं। लेकिन आधे घंटे खोला गया तो 7 का आधा कर दो, कितना हो जाएगा? 3.5 हो जाएगा, 3.5 हो जाएगा। टोटल पानी भरना है अपने को 36, इसमें से 3.5 जो भरा जा चुका है उसको माइनस कर लो। अब अपने पास कितना बच गया? 32.5 बच गया, यानी 32.5 है वो अपने को भरना है, 32.5 है अपने को भरना है। उसके बाद ए को भी खोल दिया गया है और अपने से पूछा गया कि उन तीनों नलियों को टंकी का शेष भाग भरने में कितना समय लगेगा। शेष भाग कितना है अपने पास? 32.5 है। शेष भाग कितना है? 32.5, 32.5 है। किस स्पीड से भरेगा? आप तीनों खुले हैं तो 6 ये 4 ये 10 और 3 13, 13 की स्पीड से भरा जाएगा।
तो तेरह तीन उनतालीस होता है, तो तेरह तीन उनतालीस नहीं जा रहा, तेरह दूनी छब्बीस, कितना बच गया? साढ़े छह। साढ़े छह कितना होता है? तेरह का आधा होता है, तो आधा घंटा और लग जाएगा, ढाई घंटे का समय लगेगा। कितने घंटे का समय लगेगा? ढाई घंटे का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर सी है यहां पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बताओ किस किस को समझ में आया? किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बता देना भाई, आपकी प्रॉब्लम को खत्म कर देंगे। भाई बत्तीस है, उसको तेरह से भाग देना है, तेरह दूनी छब्बीस, दो पे चला गया, कितना बचा? साढ़े छह। साढ़े छह कितना होता है? तेरह का आधा होता है। जब एक घंटे में तेरह भरा जा रहा है तो आधे घंटे में भरा जाएगा, तो इसलिए हो जाएगा ढाई घंटे। आपसे यह भी पूछ सकता है कि पूरी टंकी, यहां पर शेष भाग की जगह बोल देता कि पूरी टंकी भरने में, या बोल देता कि टंकी को भरने में कितना समय लगा, तब क्या करते? ढाई घंटे तो तीनों भरे हैं और प्लस में आधा घंटा और जोड़ेंगे जो बी और सी ने भरा था, तो कुल कितना हो जाएगा? तीन घंटा आंसर हो जाता आपका, या तीन घंटे आंसर हो जाता। ठीक है, इस तरीके से यह भी याद रखना है, एग्जामिनर लैंग्वेज को थोड़ा सा बदल देता है। ठीक है, एग्जामिनर है वो थोड़ी सी लैंग्वेज को बदल देता है। यहां तक सभी ने निकाल लिया, ये निकल गया। फिर बोला कि बी और सी आधे घंटे तक खुले रहते हैं। जब ये एक घंटे में सात लीटर भरते हैं, हम लीटर ही मान लेते हैं क्योंकि पानी डाला जा रहा है तो लीटर मान लो कि सात लीटर अगर ये भरते हैं एक घंटे में, तो आधे घंटे में कितना भरेंगे? साढ़े तीन। तो इसका मतलब कुल छत्तीस भरना था, साढ़े तीन इन्होंने भर दिया तो कितना बच गया? साढ़े बत्तीस। अब एक को भी खोल दिया गया, अब तीनों भरेंगे, तीनों एक घंटे में तेरह लीटर भरते हैं, भरना है बत्तीस दशमलव पांच, तो तेरह से भाग कर दो, ढाई घंटे आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, गलती नहीं करनी, ठीक है, कोई बात नहीं, गलती हो गई है तो अब थोड़ा अच्छे से ध्यान रखोगे तो हो जाएगा। बस इन चीजों को याद रखना कि आपको शेष भाग पूछा गया है या आपसे पूरी टंकी के बारे में पूछा गया है, दोनों डिफरेंट है, दोनों अलग होंगे। ये वाला निकालो, क्वेश्चन नंबर तीन है। लैंग्वेज काफी लंबी लग रही है, लेकिन अगर आपने समझा है तो आसानी से इसका आंसर कर दोगे, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इतना मुझे पता है, अगर आपने अच्छे से समझाया तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखो, दो पाइप ए बी अलग अलग किसी टंकी को क्रमशः साठ मिनट और पिछहत्तर मिनट में भर सकते हैं। ए बी दिया गया है तो ये साठ हो गया, ये कितना हो गया बी का पिछहत्तर हो गया, ओके।
ठीक है, उसके बाद बोला गया कि टंकी की तली में उसको खाली करने के लिए तीसरा पाइप लगाया जाता है। नीचे की तरफ जो पाइप लगता है ना, उसके बारे में बोला जा रहा है कि तली में तीसरा पाइप लगाया गया है। यदि तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 50 मिनट में भर जाती है। अब तीनों पाइपों को एक साथ खोला जा रहा है, प्लस एक बी और तीसरे के लिए हम सी का यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि ये खाली करने वाला पाइप है। खाली करने वाले पाइप को याद करने के लिए मैंने क्या बोला था, माइनस लगा लेंगे, तो माइनस लगा दिया। इससे हमें पता चल रहा है कि जो तीसरा पाइप लगा है वो खाली करने वाला है। और साथ में कितने मिनट में भर देते हैं ये, 50 मिनट में। ओके, अब सबसे पहले क्या ले लो, इसका एलसीएम ले लो, जो कितना हो जाएगा, यहां से 300 आ जाएगा, यह आ गया 5, यहां से कितना आ गया 4, और यहां से कितना आ गया 6 आ गया, यहां से कितना आ गया 6 आ गया। अब देखो अपने को सी का क्या बोला है कि अकेला तीसरा पाइप इस टंकी को कितने समय में खाली करेगा। तो खाली कौन करने वाला है, सी पाइप खाली करने वाला है। अगर इसकी क्षमता हमें पता चल जाए तो आसानी से 300 टंकी में पानी भरा जाता है, उसको हम खाली कर सकते हैं। लेकिन इसकी क्षमता कैसे पता चलेगी, देखो ध्यान से समझो। ये दोनों भरने वाले हैं, इसका मतलब 5 ये भरता है, 4 ये भरता है, मतलब 9 भरते हैं ये। लेकिन अगर तीनों खुले रहते हैं तो 6 रहता है। इसका मतलब इन दोनों का मान कितना है, 9। माइनस का सी बराबर 6 है, ये उधर जाएगा तो माइनस का सी बराबर कितना हो गया, माइनस का 9, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, सॉरी ये माइनस, एक सेकेंड चलो रब करते हैं, ठीक है। ये हमने 6 नहीं लिखा, ये 6 है, ये माइनस का 9 हो गया, इधर से माइनस का सी और माइनस का 3 बच गया, ये कट गया, यानी सी का कितना आ गया, 3 आ गया, सी का कितना आ गया, 3 आ गया। वैसे ये करने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ समझाने के लिए है, ये आपको करना भी नहीं है, समझाने के लिए। देखो मैं आपको बताता हूं कैसे करना है, ये सिर्फ समझाने के लिए था भाई। तीनों 6 करते हैं, अगर ये 9 भर रहे हैं और ये तीनों मिलकर 6 कर रहे हैं, इसका मतलब खाली हो रहा है। 9 में से 6 कब खाली हो सकता है, जब तीस तीन खाली हो रहा हो, ठीक है। 9 से 6 कब आ सकता है, जब 3 खाली हो रहा हो। इसका मतलब सी की स्पीड कितनी है, क्षमता कितनी है, 3 है। कितना खाली करना है अपने को, 300 लीटर, एक बार में 3 लीटर हो रहा है तो कितने मिनट का समय लगेगा, 100 मिनट का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर बी है यहां पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या बात समझ गए?
हाँ बस डिफरेंस है वो तीन का होगा, क्योंकि ऊपर नौ है, छह है, जो डिफरेंस तीन का होगा वही क्या होगा, सी का मान हो जाएगा। ठीक है, ओके। चलो अब अगली टाइप पे चलते हैं। टाइप नंबर थ्री है अपनी, और अब इस टाइप से अच्छे क्वेश्चंस और अच्छे क्वेश्चंस आने स्टार्ट हो जाएंगे। यह समझ लो जो अब SSC GD अगर अच्छा क्वेश्चंस बनता है, पेपर बनता है, तो यही क्वेश्चंस आपके पेपर में छप रहे होंगे, यही क्वेश्चंस है आपके पेपर में छप रहे होंगे। देखिए क्या है, टाइप नंबर तीन का पहला क्वेश्चन है कि पाइप ए और बी मिलकर एक टैंक को सोलह घंटे में भर सकते हैं। ए और बी मिलकर किसे कितने घंटे में, सोलह घंटे में। तो लिख दो भाई कि ए प्लस बी मिलकर कितने घंटे में करते हैं, ये सोलह घंटे में करते हैं। जबकि सी अकेले पूरे टैंक को चौबीस घंटे में खाली कर सकता है। वो तो भरने वाले थे, ये क्या हो गया, खाली करने वाला है, तो सी क्या हो गया, खाली करने वाला है, तो माइनस आगे लगा लो। और कितने घंटे में खाली कर सकता है, ये चौबीस घंटे में खाली कर सकता है। कितने घंटे में खाली कर सकता है, चौबीस घंटे में। उसके बाद बोला गया है तो सबसे पहले एलसीएम निकालो, ये आ गया अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, यानी कि इनकी भरने की क्षमता तीन है, इसकी खाली करने की क्षमता कितनी है, दो है। ओके, इतना सभी समझ गए, ठीक है। अब देखो क्या बोला गया कि पाइप ए और बी को दस घंटे के लिए एक साथ खोला जाता है और फिर दोनों को बंद कर दिया जाता है। तो ए और बी को खोला जा रहा है एक साथ और दस घंटे के लिए खोला जा रहा है। इसका मतलब क्या है कि भाई क्या है कि एक दो ए और बी ये है ना अपना, ये कितना भरते हैं एक घंटे में, तीन। जब ये एक घंटे में तीन भरते हैं तो दस घंटे में कितना भर देंगे, ये तीस लीटर भर देंगे। जब एक घंटे में हमने लीटर मान लिया है कि जल भरा जा रहा है तो लीटर में ही होगा, तो भाई एक घंटे में जब ये तीन लीटर भरते हैं तो ये कितना भरेंगे, ये तीस लीटर भरने वाले हैं। बात समझ में आ गया, कितने लीटर भरने वाले हैं, तीस लीटर भरने वाले हैं। उसके बाद क्या बोला गया, फिर पाइप सी को खोला जाता है, इनको बंद कर दिया गया, सी को खोला गया। सी द्वारा टैंक को खाली करने में कितना समय लगेगा बताओ। सी की स्पीड कितनी है, दो की स्पीड है, तो बताओ कितना समय लगेगा। बिल्कुल सही आंसर किया है <laughs> योगी आदित्यनाथ जी। देखो योगी आदित्यनाथ जी भी पढ़ रहे हैं, ठीक है भाई, नाम तो खतरनाक लिखा हुआ है आपने, लेकिन बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया भाई, बिल्कुल भाई। कितना भरना है, ये भरना है जो पानी भरा गया है। मुझे पता है कुछ स्टूडेंट चौबीस कर रहे हैं, एक दो स्टूडेंट ने चौबीस किया है, वो कैसे होगा चौबीस, और अठारह वाले कैसे कर रहे हो अठारह, ठीक है कैसे कर रहे हो बताओ।
जब भरा 30 लीटर पानी गया है तो खाली भी 30 लीटर होगा। दो की स्पीड से खाली करना है तो कितने घंटे का समय लगेगा? 15 घंटे का समय लगने वाला है। कितने घंटे का समय लगेगा दोस्तों? 15 घंटे का समय लगने वाला है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो बता दो, वरना बिना क्वेश्चन सोल्व के आंसर करने की जो आदत है उसको छोड़ दो। ये आदत आपके पेपर को खराब कर देगी, ये बात याद रख लेना। यहां पर तो कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा ना, आपको कोई कुछ बोल सकता है यहां पर, और बोलेगा भी तो क्या फर्क पड़ेगा, आप तो पता नहीं अलग अलग नाम से आ रहे हो, बात समझ रहे हो। तो गलत नहीं करना, तुक्के नहीं लगाना, बिल्कुल टारगेट SSC GD. जब आपने अपना टारगेट ही SSC GD बना लिया है तो फिर आप गलत कैसे कर सकते हो? आपने अपना नाम ही टारगेट SSC GD रख लिया है तो फिर गलत कैसे हो सकता है? <clears throat> ये वाला देखो अब भाई, क्लास है 7 बजे स्टार्ट होती है, 7 बजे आया आ जाया करो। बेसिक से समझाता हूं। एक टंकी को पानी से भरने के लिए दो पंप है। पहला पंप खाली टंकी को 8 घंटे में भर सकता है, दूसरा पंप 10 घंटे में भर सकता है। तो लिख लो कि पहला पंप कितने घंटे में, 8 घंटे में, दूसरा पंप कितने घंटे में, 10 घंटे में। यदि दोनों पंपों को एक साथ खोलकर 4 घंटे तक चलाया जाता है तो टंकी का कितना भाग है वो पानी से भर जाएगा। ये काम और समय वाला था, वैसे ही है। हाँ समझा रहा हूं, ध्यान से समझो। एलसीएम निकालो कितना, 40, यहां से 5 और यहां से 4। ये इनकी क्षमता आ गई कि ये 5 लीटर भरता है घंटे में, ये 4 लीटर भरता है, और टोटल कितना भरना है, 40 लीटर। क्या बोला गया कि दोनों पंपों को एक साथ खोला जाता है, 4 घंटे तक चलाया जाता है, 4 घंटे तक। एक घंटे में दोनों कितना भरते हैं, 5 ये भरता है, 4 ये भरता है, 9 भरा जाता है एक घंटे में। 4 घंटे में इन्होंने कितना भरा होगा, 36 लीटर भरा होगा। ठीक है, तो कितना भाग भर जाता है ये अपने को बताना है। 36 लीटर भरा है, भरना कितना था, 40। 4 से काट दो, 4 9 के 36, 4 ढाई दस, नौ बटे दस आंसर आ जाएगा। Option number A correct answer. Sir ji आज लेट हो गया, लाइट आ गई, फसलों को पानी दे रहा था। भाई वो भी जरूरी है, अगर किसान फैमिली से बिलोंग करते हैं तो वो भी बहुत जरूरी है। कोई बात नहीं, क्लास है वो देख लेना, आपके पास अवेलेबल रहेगी यूट्यूब पर, अभी आगे की देख लो या वीडियो को पीछा करके देख लो अगर लाइव में हो जाता है तो। ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और भाई आपकी मेहनत को सलाम है कि आप इतनी ठंड में पानी भी दे रहे हो, ठीक है, और पढ़ाई भी कर रहे हो, दोनों चीज कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है। इससे बड़ा मोटिवेशन क्या हो सकता है आपके लिए। देखो क्या है, इस टाइप का तीसरा क्वेश्चन है, निकालो।
सभी स्टूडेंट निकालेंगे। क्या है कि तीन नलिकाएं ए बी सी एक टंकी को छह घंटे में भर सकती हैं, दो घंटे तक। अब देखो इस क्वेश्चन को, ये वो टाइप वाला आ गया। अगर आपको ये टाइप याद होगी तो आंसर कर दिया होगा, और अगर वो ये टाइप याद नहीं है तो भाई अर्जुन सिंह स्वागत है आपका। अगर आपको ये टाइप याद नहीं है, चलो आपको दूसरे तरीके से भी, बेसिक से भी समझाता हूं। तीनों नलिकाएं हैं, तीन नलिकाएं ए बी सी एक टंकी को छह घंटे में भर सकती हैं। तो लिख लो A plus B plus C, यानी तीनों भर रही हैं, कितने घंटे में भर रही हैं? छह घंटे में। थोड़ा दिमाग लगाना, थोड़ा लॉजिक वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है, थोड़े दिमाग का यूज करना पड़ेगा, आंसर आंसर लग जाएगा, ठीक है, आंसर निकल जाएगा। यहां पर चोट लगने का सुन के आंसर लगने की बात आ गई। भाई शिवम पांडे ठीक हो जाएगा सब, ठीक है। दो घंटे तक तीनों को एक साथ खोलने के बाद सी को बंद कर दिया गया। दो घंटे तक खोला तीनों को एक साथ, अगर छह घंटे खोलते तो भर जाता, लेकिन उन्होंने क्या किया, सिर्फ दो घंटे तक खोला तीनों को, उसके बाद सी को बंद कर दिया गया। सी को बंद कर दिया गया मतलब कौन कौन से चले हुए हैं, ए और बी चला हुआ है, और तथा ए बी उस टंकी को आठ घंटे में भर देते हैं। अब ए और बी उसको कितने में भर देते हैं, आठ घंटे में। भरना चाहिए था अपना छह घंटे में, दो घंटे फिर चला, लेकिन फिर कितना बच गया अपना, चार घंटे का काम बचा हुआ था। चार घंटे के काम को ए और बी कितने घंटे में कर रहे हैं, आठ घंटे में कर रहे हैं। इसका मतलब टोटल छह घंटे के काम को कितने घंटे में करेंगे भाई, दुगना हो रहा है ना, तो बारह घंटे में। तो इसका मतलब इस टंकी को ए और बी कितने घंटे में भरते, बारह घंटे में भरते। जिसने ये बात लिख ली उसका आंसर आ जाएगा, जिसने ये बात लिख ली उसका आंसर आ जाएगा। फिर से बता रहा हूं, ध्यान से समझ लो, अगर किसी को भी समस्या है अभी पूरी हो जाएगी। भाई क्या है, छह घंटे में भर जाती है टंकी, दो घंटे तक वो टंकी चली, तो इसका मतलब कितने, चार घंटे और चलती, जो नल है चार घंटे और चलते तो अपनी टंकी है वो भर जाती। लेकिन क्या हुआ कि सी को बंद कर दिया गया और ए और बी चल रहे थे, ए और बी चल रहे थे, जो चार घंटे का काम था उसको उन दोनों ने आठ घंटे में किया। चार घंटे के काम को कितने घंटे में किया, आठ घंटे में किया। टोटल काम कितने घंटे का था, छह घंटे का। तो जब चार को आठ में कर रहे हैं, यानी एक को दो में कर रहे हैं, तो छह को बारह में करेंगे। अब समझ में आ गया ये बारह कहां से आया है, समझ में आ गया कहां से आया, ओके। बस अब एलसीएम ले लो, बारह आ गया, यहां से आ गया दो और यहां से एक, जब ए की ए बी की क्षमता ये है तो इसमें से ए बी की माइनस कर दो, दो में से एक माइनस करोगे तो सी की निकल के आ जाएगी अपनी एक। अब क्या पूछा है, अकेली सी नलिका द्वारा इस टंकी को कितने घंटों में भरी जाएगी? तो कितनी भरनी है टोटल? बारह भरनी है। एक ही स्पीड से कितने घंटे लगेंगे? बारह घंटे लगेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी है यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसको वह समझ में आ गया, जिसने ये बारह लिख लिया उसके लिए बहुत हलवा हो गया क्वेश्चन, जिसने ये बारह नहीं लिखा उसके लिए हार्ड हो गया। ठीक है, अब तो समझ में आ गया ना ये बारह कहां से आया है। चलो बता दो सभी, समझ में आ गया ना कि बारह कहां से आया है? ओके चलो अब टाइप नंबर चार पे चलते हैं, और ये टाइप और अच्छी टाइप आ गई आपकी, और अच्छी टाइप आ गई है। देखिए क्या है कि एक टंकी को दो नलियां ए और बी द्वारा 20 और 30 मिनटों में भरा जा सकता है। इसका मतलब है ए है 20 और बी है 30, ठीक है, 30 मिनट में भरा जा सकता है। खाली टंकी भरने के लिए पहली दो नलियों को खोल दिया जाता है, जो पहले उन दोनों नलियों को है वो खोला जाता है। फिर कुछ समय के बाद ए को बंद कर दिया जाता है। इस प्रकार वह टंकी 18 मिनटों में भर जाती है। तदनुसार ए को कितने समय बाद बंद किया गया ये अपने को बताना है। ये बहुत अच्छी टाइप है। ये क्या है दोस्तों, बहुत अच्छी टाइप है। अगर ये समझ गए तो फिर समझ लो इसमें सब कुछ समझ गए। देखो सबसे पहले एलसीएम लेंगे जो आठ आ जाएगा, यहां से तीन और यहां से दो आ जाएगा। इतना आप सभी ने कर लिया होगा और इतना मुझे समझाने की जरूरत भी नहीं है, मुझे पता है। अब क्वेश्चंस को पढ़ो कि फिर कुछ समय के बाद ए को बंद कर दिया जाता है, दोनों को खोला जाता है, उसके बाद ए को बंद कर देते हैं। इस प्रकार वह टंकी 18 मिनट में भर जाती है। कुछ समय के बाद देखो, सबसे पहले तो क्या बोला गया कि दोनों को खोला गया, ठीक है। कुछ समय के बाद ए को बंद कर दिया गया, ए ने काम करना बंद किया, लेकिन बी तो स्टार्टिंग से लास्ट तक रही। बी ने क्या किया भाई, स्टार्टिंग में खुली थी और लास्ट तक उसने पानी भरा है। इसका मतलब वो एक घंटे में दो लीटर भर, एक मिनट में, मिनट है ना, एक मिनट में दो लीटर भर रही थी, लास्ट तक वो रही है। कितने मिनट चली है? 18 मिनट। 18 मिनटों में टंकी भरती है। जब एक मिनट में दो भरा इसने, 18 मिनटों में कितना भरा है? 36। इतना समझ गए भाई, 18 मिनट चली है, एक मिनट में दो भरती है तो कितना? 36। टोटल कितना भरना था? 60। इसमें से 36 भरा जा चुका है तो कितना बच गया अपना? 24 भर गया, बच गया, सॉरी 24। इसको किसने भरा होगा?
भाई बी ने तो पूरा काम किया, बी का हमने पूरा काम निकाल लिया, लेकिन थोड़ी देर के लिए तो ए भी तो चला था, वही बताना कितनी देर के लिए चला था। तो 24 भरा है किसने, ए अकेले ने। ए है एक, एक बार में एक मिनट में कितना भरती है, 3 लीटर, भरना कितना है उसको 24, तो 3 से भाग कर दो, यानी 8 मिनट का समय लिया था। तो आपसे यह पूछ सकता है कि कितने मिनट वो चली, तो 8 मिनट वो चली। ऑप्शन नंबर डी है यहां पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और एग्जामिनर अगर थोड़ा और स्मार्ट हो जाए तो आपसे यह भी पूछ सकता है कि जो ए है वो कितने मिनट बंद रही, कितने मिनट बंद रही टंकी भरने तक, कितने मिनट बंद रही। टोटल 18 मिनट लगे हैं, जिसमें से 8 मिनट इसने काम किया है, तो इसका मतलब 10 मिनट क्या है वो बंद रही थी। ठीक है, ऐसे भी पूछ सकता है कभी कभार बाई चांस, लेकिन मोस्टली है यही आता है, तभी ये क्वेश्चन आपके लिए लगाया है। और इतना अच्छा क्वेश्चन आपके लिए लगाया, सच बता रहा हूं, इतने अच्छे क्वेश्चन अगर आप कर लोगे ना तो मैथ में कभी स्कोर कम नहीं हो सकता। अपने सभी दोस्तों के साथ, भाई बहनों के साथ शेयर कर दिया करो और उनके बता, बता दिया करो कि ये क्वेश्चंस पेपर में आने वाले हैं। ठीक है, ट्रिक्स के चक्कर में, बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चंस के चक्कर में मत रहना, अच्छे क्वेश्चंस करोगे और बिल्कुल आसान तरीके से करोगे तो कोई प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। अब यह क्वेश्चन आपके सामने है कि दो पाइप क और ख 36 और 45 मिनट में भर सकते हैं। एक है क जो 36 मिनट में भरता है, उसके बाद ख है वो कितने मिनट में भरता है, 45 मिनट में भरता है। उसके बाद क्या है, एक अन्य पाइप ग टंकी को 30 मिनट में खाली कर सकता है। ग है ये खाली कर सकता है कितनी मिनट में, 30 मिनट में। खाली करने वाला है, आगे लगा दो माइनस, आगे क्या लगा दिया हमने, यहां पर माइनस लगा दिया है। फिर क्या बोला गया, पहले क और ख को खोला जाता है और उसके 7 मिनट के बाद ग को खोला जाता है। तो टंकी कितने मिनट में भरेगी ये अपने को बताना है। सबसे पहले क्या करना है, इसका अपने को एलसीएम लेना है। सबसे पहले क्या करना है अपने को, इसका एलसीएम लेना है। इसका एलसीएम कैसे आ जाएगा, 180, 36 पंजे 180, 45 चौके 180 और 30 छक्के 180, ये हो गया। ठीक है, कितने क्वेश्चंस आएंगे सर इससे, भाई पता नहीं, अभी कोई फिक्स नहीं पता होता, एक या दो क्वेश्चंस आते हैं, उससे ज्यादा थोड़ी ना आएंगे। ठीक है, क्योंकि 20 क्वेश्चंस हैं, सभी चैप्टर से मिला के आते हैं और हर चैप्टर से एक दो क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, हर चैप्टर से एक एक दो दो क्वेश्चंस बनते हैं, उन्हीं से पूरा पेपर बन जाता है। कभी किसी में एक पूछ लेगा, किसी में दो दो पूछ लेगा, इसी तरीके से होगा। ठीक है, अब क्या पूछा गया कि 7 मिनट तक पहले क्या गया, पहले क और ख को खोला गया और 7 मिनट के बाद ग को खोला गया है। तो इसका मतलब एक मिनट में कितना भरते हैं भाई, 5 ये भरा, 4 ये भरा, 9 भरा जाता है। 7 मिनट में कितना भर दिया इन्होंने, 9 साते तिरसठ भर दिया। ठीक है, कितना भर दिया इन्होंने, 9 साते तिरसठ भर दिया।
तो इसका मतलब क्या है? और उसके बाद इसको खोल दिया गया है, किसको? अपना गया उसको भी खोल दिया गया है, और गया कौन सा है? खाली करने वाला है। तो ये नौ भर रहे हैं, छह खाली कर देता है, इसका मतलब तीन ही भरा जा रहा है। तो फिर आपको बताना है कि टंकी है वो कितने मिनट में भरेगी। सबसे पहले 180 भरना था, जिसमें से तिरसठ भरा जा चुका है, ठीक है। तो इसमें से माइनस कर लो, कितना बचा? 120 और 117 आ गया, 117 बच गया। इसको किस स्पीड से भरना है? तीन की स्पीड से। तो कितने मिनट का समय लगेगा? तीन तीन नौ और तीन नामे सताइस, थर्टी नाइन मिनट का समय लगेगा। थर्टी नाइन आंसर आ गया, थर्टी नाइन गलत है, थर्टी नाइन आंसर गलत है। इसमें हमसे ये थोड़ी ना पूछा गया है भाई, हमसे ये थोड़ी ना पूछा गया है कि जो बची हुई टंकी थी वो कितने समय में भरेगी। हमसे ये पूछा है कि टंकी है वो कितने मिनट में भरेगी। तो टंकी के बारे में पूछ रहा है, अगर शेष नहीं लगा रहा, टंकी के बारे में पूछ रहा है तो पूरी टंकी की बात हो रही है। तो जिसमें से उनतालीस मिनट तो ये लगे, थर्टी नाइन मिनट तो ये लगे, प्लस में सात मिनट तक ये जो भरा गया था ये वाला जो तिरसठ, ये भी इसमें ऐड होगा, प्लस में सात करो तब आपका आंसर आ रहा होगा छियालीस मिनट आंसर आ रहा होगा। तो ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए आंसर नहीं होगा। तुक्के लगाने वाले रह गए। लास्ट लाइन तक अच्छे से पढ़ोगे तभी आप अच्छे से इसका आंसर कर पाओगे, इस बात को याद रख लेना, ठीक है। अच्छे से करोगे, पढ़ोगे तभी आप अच्छे से इसका आंसर भी कर पाओगे, इसलिए ऑप्शन नंबर बी है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बस बिल्कुल करेक्ट टारगेट SSC GD बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। और उनतालीस वाले भाई थोड़ा लास्ट वाली लाइन को अच्छे से नहीं पढ़ा आपने। पहले कितनी बार बोला है मैंने आपको कि लास्ट वाली लाइन को आपको अच्छे से पढ़ना है। जिसको थोड़ा आंसर में भी डाउट हो तो दिखा भी देता हूं। आंसर है एसएससी में पूछा गया question, option number B correct answer है। ओके, देखो अगला क्वेश्चन निकालो अब कि तीन पाइप ए बी सी एक खाली जलाशय को क्रमशः दो, तीन और छह घंटे में भर सकते हैं। ए है वो दो घंटे में भरता है, बी है तीन घंटे में भरता है, सी है इसको छह घंटे में भरता है। तीनों पाइप एक साथ खोल दिया जाता है तो कितने समय के बाद? चलो पहले इसको कर लेते हैं। एलसीएम आ गया छह, इधर से तीन, दो और एक, ये इनकी क्षमता आ गई। अब क्या बोला गया कि कितने समय के बाद पाइप बी को बंद कर दिया जाना चाहिए ताकि जलाशय ठीक एक घंटे पंद्रह मिनट में भर जाए। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसको समझोगे तभी आंसर कर पाओगे।
तुक्के लगाने वाले जो होते हैं ना कि हाँ ऐसे ऐसे, वो अब भाग जाएंगे, ठीक है, वो अब भाग जाएंगे, इस बात को याद रख लेना। देखो क्या है, कितने में भरा जा रहा है, एक घंटे पंद्रह मिनट में टैंक भरा जा रहा है, एक घंटे पंद्रह मिनट में, लेकिन बी को बंद किया जा रहा है, बी को बंद किया जा रहा है। इसका मतलब क्या है कि पूरे के पूरे समय ए और सी ने काम किया है। बंद किसको कर रहे हैं, बी को बंद कर रहे हैं बीच में, लेकिन ए और सी ने पूरा काम किया है, ठीक है, पूरा काम। इसका मतलब तीन और एक ये चार भरते हैं। जब ये एक घंटे में चार भरते हैं, कितने घंटे चला है, एक घंटे पंद्रह मिनट। जब एक घंटे में चार भरा जा रहा है, चार तो ये हो गया, पंद्रह मिनट में कितना भरा जाएगा, अरे पंद्रह कितना होता है, साठ मिनट का एक बटे चार, तो चार का एक बटे चार क्या होगा, एक, तो यानी एक और भरा जा रहा होगा। इसका मतलब इन्होंने कितना भरा है, पांच भरा है दोनों ने। टोटल भरना छह है, जिसमें से पांच इन दोनों ने भरा है, एक बच गया। एक कौन भरेगा, वो बी भरेगा, क्योंकि बी को कुछ समय बाद बंद किया गया था, इसका मतलब कुछ समय तो वो चल रहा था। जब एक घंटे में ये दो भरता है, इसको कितना भरना है, एक भरना है, तो दो एक घंटे में भरता है, एक को भरने में कितने मिनट का समय लगेगा, आधे घंटे का, यानी तीस मिनट का समय लगेगा। तो option number A correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ, इतना अच्छा क्वेश्चन था, समझे ना? नहीं समझे दोबारा से बता देता हूं, कोई दिक्कत है तो भाई दोनों चार भरते हैं, कितने घंटे चलते हैं, एक घंटे पंद्रह मिनट, एक घंटे में चार भर रहे हैं, पंद्रह मिनट में एक और भरेंगे, यानी टोटल कितना भरेंगे, पांच। भरना था टोटल छह, जिसमें से पांच इन दोनों ने भर दिया, एक बच गया, जो कौन भरेगा, बी भरेगा। जब बी एक घंटे में दो भरता है, एक घंटे में दो भरता है बी, तो क्या है, जो एक भरने में कितना समय लगेगा उसको, आधे घंटे का समय लगेगा, यानी तीस मिनट का। घंटा होता तो एक बटे दो घंटे लिखा हुआ होता, ठीक है, मिनट में लिखा हुआ है तो तीस मिनट, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होती है और इसका एक बटे दो करोगे तो कितना आता है, तीस मिनट आता है, यहां से कट के तीस मिनट। ओके, और जिनको ये एक नहीं समझ में आया बता देता हूं कि पंद्रह मिनट तो पंद्रह बटे साठ कर लो, कितना आ गया भाई, ये एक बटे चार हो गया, और एक बटे चार, चार का एक बटे चार कितना होगा, एक होता है। ये वाला भी, ये वाला भी अपना डाउट है वो क्लियर कर लो। प्रॉफिट लॉस करवा दीजिए सर, जीवन सिंह भाई प्रॉफिट एंड लॉस मैं करवा चुका हूं, अपने चैनल पे देखो आपको मिल जाएगा, ठीक है, इसी चैनल पे मिल जाएगा, और टेलीग्राम पे देखोगे तो वहां पर भी उसका लिंक मिल जाएगा।
ये देखो अगली टाइप आ गई अपनी टाइप नंबर फाइव, और ये वो टाइप है जिसमें स्टूडेंट सबसे ज्यादा गलती करते हैं, क्योंकि इस टाइप में समय के बारे में पूछा जाता है, समय, और स्टूडेंट टाइम में गलती कर देते हैं, समय में, सुबह और शाम में गलती कर देते हैं इस तरीके से। बस इस टाइप को समझ लो, उसके बाद समझ लो कि आपका ये चैप्टर खत्म, समझ क्या लो खत्म ही हो गया, ठीक है। बस इस टाइप को समझ लो, उसके बाद आपकी छुट्टी है इस चैप्टर की, फिर आपको प्रैक्टिस करनी है, बाकी कुछ नहीं करना। देखो एक टंकी नली ए द्वारा दो घंटे में भरी जा सकती है, तो ए द्वारा दो घंटे में, ओके। नली बी द्वारा छह घंटे में भरी जा सकती है, तो बी द्वारा छह घंटे में भरी जा सकती है, ओके। तो सबसे पहले क्या है, एलसीएम छह, यहां से तीन और यहां से एक आ गया, ओके। प्रातः दस बजे ए को खोला जाता है। कितने बजे? प्रातः दस बजे। प्रातः का मतलब एएम, सुबह एएम प्रातः, ठीक है, एएम। दस बजे ए को खोला जाता है, तदनुसार नली बी को ग्यारह बजे खोला जाता है, ओके। तो टंकी किस समय तक पूरी भर जाएगी अपने को बताना है। तो दस बजे टंकी ए को खोला गया और ग्यारह बजे बी को खोला गया है, यानी एक घंटे के बाद खोला गया है। इसका मतलब एक घंटे सिर्फ किसने पानी भरा है? ए ने। और एक घंटे में कितना पानी भरती है? तीन भरती है। टोटल पानी कितना भरना है अपने को? छह भरना है, जिसमें से तीन पानी इसने भर दिया है, तीन पानी इसने भर दिया है, तो तीन पानी भरना और बाकी है। उसके बाद क्या हुआ कि बी को भी ग्यारह बजे खोल दिया जाता है, तो टंकी किस समय तक भरेगी? दस बजे खुली, उसके बाद एक घंटा क्या हुआ, एक घंटे ए ने पानी भरा है, ओके। उसके बाद बी को भी खोल दिया गया, लेकिन ए को बंद नहीं किया गया। इसका मतलब दोनों एक साथ पानी भर रही हैं। इसका मतलब क्या है, दोनों एक साथ पानी भर रही हैं। दोनों कितना भरती हैं भाई? चार पानी भरती हैं, चार लीटर। भरना कितना अपने को? तीन। तीन भरना है कितने में से? चार में से। मिनट के लिए यहां से निकाल लो, इसको काटो पंद्रह, यानी पंद्रह तीन पैंतालीस मिनट, यानी पैंतालीस मिनट का और समय लगेगा तीन को भरने में चार की स्पीड से। जब एक घंटे में ऐसे भी कर सकते हो कि चार भरा जाएगा साठ मिनट में, एक भरा जाएगा इसके बटे में चार, तीन भरना है ऐसे, इसको ऐसे भी कर सकते हो, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस मिनट और प्लस में पैंतालीस मिनट और जोड़ दो इसमें। इसका मतलब क्या हुआ कि 10 से 11 और 11 से 45 मिनट जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, 11:45 हो जाएगा, और 11:45 अभी सुबह के ही है, तो इसका मतलब प्रातः के 11:45 आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गया सभी को? बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है सभी ने, बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है।
चलो अब अगला क्वेश्चन निकालो, ये वाला, इसमें पता चलेगा। उसमें तो आपने एक घंटा पैंतालीस मिनट जोड़ा था और एक घंटा तो दिया ही हुआ था, वैसे भी पैंतालीस मिनट ही आपने जोड़ा था। इसमें जोड़ोगे तब पता चलेगा कैलकुलेशन में। अगर यहां पर सही कर लेते हो तो इसका मतलब आप सीख गए हो, आपका गलत नहीं हो सकता। क्या है कि भरने वाला पाइप एक टंकी को दस घंटे में भर सकता है। तो कितने घंटे में भर सकता है? यहां पर दस घंटे में भर सकता है, तो मान लो पहला पाइप है दस घंटे में भर देता है, और खाली करने वाला पाइप पूरी तरीके से टंकी को बीस घंटे में खाली कर सकता है। ये बीस घंटे में खाली करता है और खाली करने वाला माइनस लगा दो। आप ए बी भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, नहीं लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपको पता है लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। खाली करने वाला इसलिए हमने माइनस लगा लिया, ठीक है। क्या है कि खाली करने वाला पाइप पूरी तरीके से टंकी को बीस घंटे में खाली कर सकता है। आगे छोड़ो, पहले एलसीएम निकालो, बीस, यहां से दो और यहां से एक, यहां से दो और यहां से एक। उसके बाद क्या है, दोनों पाइप सुबह साढ़े छह बजे खोले जाते हैं, साढ़े छह बजे खोले जा रहे हैं सुबह, इसका मतलब छह तीस ए एम पे इनको खोला जा रहा है। तो अपने को बताना है टैंक कब तक भर जाएगा, ये अपने को बताना है। देखो ये भरने वाला है, खाली करने वाला है, माइनस है, तो इसका मतलब एक घंटे में सिर्फ एक ही भरा जा रहा है, एक लीटर ही भरा जा रहा है। अपने को भरना कितना है, बीस लीटर। बीस लीटर अपने को भरना है, एक बार में एक भरा जा रहा है, इसका मतलब कितने घंटे लगेंगे, बीस घंटे का समय लगेगा। अब इसमें बीस घंटे जोड़ो तब पता चलेगा, अब इसमें बीस घंटे जोड़ो तब पता चलेगा। बिल्कुल प्रमोद शर्मा, बिल्कुल सही है आपका आंसर, ठीक है भाई। प्रमोद शर्मा क्या बोला है आपने, एक सेकंड, नहीं भाई थोड़ा सा गलत है, थोड़ा सा गलत है, बाकी लोगों का सही है, ठीक है, थोड़ा सा गलत हो गया आपका भाई प्रमोद। हाँ बीस घंटे इसमें जोड़ो। सबसे पहली चीज तो ये समझो, बीस घंटे अपने को जोड़ना है, मतलब पूरा पूरा जोड़ना है, पूरा पूरा जोड़ना है ना, तो यहां पर आधा घंटा है, तो कुछ भी पूरा पूरा जोड़ लो, आधा घंटा साथ में आएगा। क्या इसमें है, नहीं है, क्या इसमें है, नहीं है, क्या इसमें है, नहीं है, यही आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसी में आधा घंटा दिया हुआ है। क्या है कि इसी में आधा घंटा दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। और वैसे जोड़ना चाहो तो जोड़ भी लेना, थोड़ा स्मार्ट तरीका जो होता है वो भी मैंने आपको बता दिया है कि भाई आधा घंटा आ रहा है, कितने भी घंटे जोड़ लो आधा घंटा साथ रहेगा। दस घंटे जोड़ो, बीस जोड़ो, पचास जोड़ो, आधा घंटा साथ रहने वाला है, तो इसलिए वो हो गया आंसर। ओके, और वैसे जोड़ सकते हो भाई, इसमें बीस जोड़ लो तो कितना हो जाएगा, कितना हो गया, बीस जोड़ोगे तो छब्बीस, छब्बीस तीस हो गया। छब्बीस का मतलब क्या होता है आपका, छब्बीस का मतलब क्या हो गया कि भाई जो समय था उससे बीस घंटे बाद, या अगर वैसे करना चाहते हो तो वैसे जोड़ो, अपने को बारह बजाना, रात के बारह बजाना है, तो इसका मतलब साढ़े पांच घंटे जोड़ेंगे इसमें, या पहले इसको हटा लो ताकि इसको बाद में लगा देना। छह है, बारह चाहिए तो छह घंटे, उसके बाद चौदह घंटे और जोड़ो, फिर दो बज गए, फिर आधे घंटा छोड़ा तो ढाई बज गए, तो इसलिए ढाई हो जाएगा ये, ठीक है। और वैसे जो सिंपल वाला बताया वो ज्यादा ठीक है, कुछ और ज्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है, वरना सर दर्द कर जाएगा आपका। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, दो नल, ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आज की हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। उसके बाद जो स्टूडेंट लेट आए थे पिछले वाले क्वेश्चंस देख लेना। देखो क्या है कि दो नल ए तथा बी एक टंकी को क्रमशः दस तथा बारह घंटे में भर सकते हैं। ए दस घंटे में, बी बारह घंटे में। ओके, यदि दोनों नलों को दस बजे खोला जाता है, ठीक है, तो पहले एलसीएम ले लो, कितना आ जाएगा साठ, ये छह आ गया, ये पांच आ गया। अब आगे पढ़ेंगे, आगे क्या बोला गया, यदि दोनों नलों को दस बजे पूर्वाह्न यानी दस ए एम पे खोला जा रहा है तो ठीक चार बजे अपराह्न पर टंकी को पूरा भरने के लिए नल ए को कितने बजे बंद कर देना चाहिए, ये बताओ कि अपने को नल ए को बंद करना है, ए को बंद करना है, लेकिन कितने बजे बंद करना है ये अपने को बताना है। नल ए को बंद करना है, इसका मतलब है कि बी तो पूरे समय तक रहा, पूरे समय तक वो टंकी को भर रहा था, और पूरे समय कितना था कि दस बजे खोला गया और चार बजे टंकी भरी है। इसका मतलब कितने घंटे भाई, दस से बारह दो घंटे तो हो गए, और बारह से चार चार घंटे ही हो गए, यानी छह घंटे रहा है। ये भी गलती मत कर देना, डायरेक्ट स्टूडेंट चार घंटे कर देते हैं। दस से बारह बजेंगे दो घंटे वो, और फिर बारह से चार बजेंगे छह घंटे। तो इसका मतलब है भी एक घंटे में पांच भरता है, तो उसने छह घंटे काम किया है तो कितना भर देगा वो, तीस भर देगा। तीस कौन भरेगा, बी। तो साठ में से तीस इसने भर दिया, कितना बच गया भाई, तीस बच गया है। कितना बच गया है, तीस बच गया है। फिर हमसे क्या पूछा गया है, हमसे पूछा गया है कि ए ने ए को कितने बजे बंद किया गया था। इसका मतलब बचा हुआ है उसको ए करेगा, एक घंटे में छह भरता है, तीस भरना है, एक घंटे में छह भरता है, इसका मतलब इसने कितने घंटे लगे, पांच घंटे। पांच घंटे इसने काम किया, पांच घंटे इसने काम किया। कितने बजे स्टार्ट किया था, दस बजे, तो दस से बारह तक कितने, दो घंटे, तो बारह के बाद तीन घंटे और लगा लो तो तीन बज जाते हैं, तो तीन बजे आंसर हो जाएगा कि कितने बजे बंद किया गया, तीन बजे बंद किया गया था, ठीक है। और वो भी तीन पीएम पे, इस बात को भी याद रख लेना, पीएम, इसलिए यहां पर अपराह्न भी लिखा हुआ है, तो यहां पर पीएम नहीं लिखा हुआ। बात समझ में आ गई, तीन बजे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया।
तो यहां पर दोस्तों अपने जो नल पाइप और टंकी है वो समाप्त होती है। यही टाइप के वो क्वेश्चंस थे जो आपके एग्जाम्स में आप आपसे पूछे जा सकते हैं। देखिए मैं चाहता तो मैं इस चैप्टर को छोड़ भी सकता था, क्योंकि इस चैप्टर में बहुत कम स्टूडेंट इंटरेस्टेड रहते हैं, आप सभी जानते हो, ठीक है, क्योंकि बहुत कम स्टूडेंट हैं जो कुछ ही चैप्टर हैं जिनको पढ़ना वो पसंद करते हैं, इन चैप्टर को कम स्टूडेंट पढ़ते हैं, जिनको सिलेक्शन लेना होता है, जिनको रियलिटी में पता होता है कि हर एक चैप्टर अपने आप में इंपॉर्टेंट है, वही इसी चैप्टर इन चैप्टर्स को पढ़ रहे होते हैं। आप उनमें से हो, मुझे देख के बहुत अच्छा लगा, ठीक है। और आप सभी ने आंसर निकालने की कोशिश भी की और जो कर पाए तो वो भी हुआ, ठीक है। जिनका सही हुआ कोई बात नहीं, ठीक है, वेरी गुड, ठीक हो गया, अच्छी बात है। जिनका ठीक नहीं हुआ उन्होंने मेहनत की, फिर दोबारा ठीक करने की कोशिश की, वो हो गया, इसका मतलब वो सीखना चाह रहे हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। हाँ, और जिसको भाई जो लेट आए थे वो अभी पढ़ लो, जिनको नेटवर्क प्रॉब्लम हो गई थी तो आप पीछे से दोबारा देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। सभी लोग सर के भी वीडियो को लाइक कर दो। हाँ बिल्कुल भाई, वीडियो को लाइक कर दो, और जो भी आपको बोलना हो, कैसी क्लास लगी, कुछ पूछना हो आप पूछ सकते हो। साथ में इस वीडियो को शेयर भी कर दिया करो, आपका प्यार है भाई वो करना चाहो तो। और जो भी नए स्टूडेंट हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। आपका जैकेट मस्त लग रहा है। पहली बात तो देखो, मुझे ये नहीं पता कि ये जैकेट मैं पहन सकता हूं या नहीं पहन सकता, ठीक है, क्योंकि ये मेरा कमाया हुआ नहीं है, ठीक है। ये पापा जी का जैकेट है, उन्होंने मुझे गिफ्ट किया था तो तब पहना है मैंने, बाकी पहन सकते हैं नहीं पहन सकते मुझे नहीं पता। ये फौज का जैकेट है भाई, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूं कि मुझे ये, मुझ पे ये अच्छा लग रहा है, आप इसको कमाओगे तो आपके ऊपर ये कितना अच्छा लगेगा, ये बात याद रखना, ठीक है। बहुत अच्छा लगेगा जब ये पहनोगे ना, आपको बहुत ज्यादा गर्व महसूस होगा। आप मैं इसको पहन रहा था तो मुझे बहुत ज्यादा गर्मी भी महसूस हो रही थी, क्योंकि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, बहुत एनर्जी होती है इसके अंदर, और वैसे भी बहुत गर्म भी है, ठीक है, सर्दी भी नहीं लगती। सर मैथ को हटा देना चाहिए, नहीं, अपनी क्लास देखो, मैथ को हटा दोगे हमारा धंधा बंद करवाओगे, काम धंधा, ठीक है। बिल्कुल भाई, आप सभी का प्यार है, सपोर्ट है। चलो, और देखिए जो स्टूडेंट बोल रहे हैं ना हिंदी, चलो हिंदी पढ़ाते हैं, हिंदी को भी जल्दी खत्म करते हैं, टेंशन मत लो हिंदी। और हाँ, एक चीज बताना आप सभी को भूल गया कि कल है ना अपना क्या आने वाला है, मैराथन होने वाली है। किस चीज की? इसी टाइम पे सात बजे मैराथन टेस्ट होने वाला है, अपना मॉक टेस्ट होने वाला है, मॉक टेस्ट, ठीक है। प्रैक्टिस सेट बोल लो, ऑनलाइन मॉक टेस्ट बोल लो, जो भी आपका दिल करे होने वाला है यहीं पे सात बजे, जिसमें अपने चारों सब्जेक्ट होंगे, मैथ्स भी होगा, अपना रीजनिंग भी होगा, और जीके जीएस भी होगा, ठीक है। जो सोचते हैं कि जीके जीएस नहीं होगा, बिल्कुल होगा भाई जीके जीएस और हिंदी भी होगा। और फिर देखते हैं कल कि आप 80 क्वेश्चंस में से कितना स्कोर कर पा रहे हो, 80 में से आपका क्या स्कोर आता है कल देखते हैं। और फिर किसमें आपको प्रॉब्लम होती है ये बता देना, ठीक है। पेपर कटिंग और फोल्डिंग कल वाली क्लास देखो, उसमें मैंने करवा दिया है पेपर कटिंग और फोल्डिंग, ठीक है। हाँ बिल्कुल योगेश भाई, एसएससी से ही हमारी दोस्ती है, ठीक है। तो कल ये होने वाला है, देखते हैं कितना आप स्कोर कर पाते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है, कल सभी आना है और सभी के साथ शेयर करके भी आना है, ठीक है। और मैंने पहले ही इवेंट लगा दिया है, अभी ये क्लास को खत्म होने के बाद, और ये क्लास खत्म ही होगी है, उस इवेंट को क्या कर लेना, जो भी करते हैं, ठीक है, लाइक वगैरह भी कर देना, इससे हमें अच्छा लगेगा। हाँ भाई देश बंधु आपका सुनेंगे, बताइए। 80 में से 80। सर जी जाते जाते 100 हूं। हाँ प्रॉफिट लॉस है ना वो मैं डाल दूंगा बिल्कुल, कमेंट में नहीं, टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम पे अपने पे मिल जाएगा। देश बंधु क्या पूछ रहे थे आप पूछ लो भाई, फिर क्लास को टाटा बाय बाय कर, करते हैं, ठीक है। उसको लाइक वाइक कर देना भाई, जो अपनी इवेंट लगा हुआ है ना उसको कर लेना ताकि आपको पता चले। पूरा एग्जाम कब पढ़ाओगे ना सर? हाँ कल पूरा एग्जाम होगा, 80 क्वेश्चंस का पूरा का पूरा, ठीक है, पूरा का पूरा। टेलीग्राम का लिंक है ना मैं अभी डाल दूंगा यार, अगर नहीं है तो आपके पास। चलो एक शायरी, क्यों जमीन पर बैठकर आसमान देखता है, अपने पंखों को खोल ये जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। कोई आपकी मेहनत नहीं देखेगा कि आप इस सर्दी में कितनी मेहनत कर रहे हो, कोई ये नहीं देखेगा कि आपने क्या किया है। जैसे एक स्टूडेंट बता रहा था कि अब इतनी रात को ठंड में खेत में पानी भी दे के आ रहा है और साथ में वो पढ़ रहा है, कोई नहीं देखेगा। अगर आपको सफलता मिलती है तभी लोग आपकी बढ़ाई करेंगे, सिर्फ उसी चीज को देखेंगे कि हाँ आपने कुछ किया है, वरना कोई आपका स्ट्रगल नहीं देखता, कोई कुछ नहीं देखता, ठीक है। और भाई जो सगाई करने वाले आते हैं ना, वो भी सिर्फ यही देखते हैं सरकारी नौकरी है या नहीं है, वो भी ये नहीं देखते कि आपने कितनी मेहनत की है, ठीक है। हाँ बिल्कुल प्रॉफिट एंड लॉस और प्रैक्टिस का रिवीजन जरूर कराऊंगा, लेकिन वो सबसे लास्ट में होगा, ठीक है। वाह सर जी बिल्कुल सही किया, बिल्कुल। चलो फिर मिलते हैं कल। Thank you Amit Thakur भाई, कल मिलते हैं। एक हमारे भाई कुछ बोल रहे थे, वो कहाँ गायब हो गए? सर जी इस बार वर्दी लेना है फौजी, बिल्कुल भाई बिल्कुल। देश बंधु आप कहाँ गए आप बता दो, फिर बोलोगे कि सर जी कुछ पूछना था, ठीक है। चलो भाई देश बंधु भाई हमारे गायब हो गए हैं, ओके।
चलो टाटा बाय बाय, कल मिलते हैं, ठीक है, कल शाम को सात बजे मिलते हैं, और उससे पहले क्लास आ सकती है, ठीक है, उससे पहले भी आज कल ग्यारह बजे क्लास आ सकती है, देख लेना, ठीक है, देख लेना।